दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो टीआरएस क्लिप्स हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। सेवेंटीज और एटीज़ में आपको Kashmir के बारे में क्या याद है वर्सेस द नाइन्टीज़? ये कल ही एक आईपीएस ऑफिसर के साथ Kashmir के टॉपिक को लेकर एक बहुत बड़ा पॉडकास्ट हुआ है, तो ये इन्फॉर्मेशन मेरे दिमाग में बहुत ज़्यादा फ्रेश है।
ओके।
पर आप ओरिजिनली Kashmir से हो तो आई एम श्योर कि आपका नज़रिया पूरा अलग है as compare to people who have just served. आपने वहाँ सर्व भी किया और आप रहे भी वहाँ हो।
हम्म।
सेवेंटीज़ और एटीज़ वर्सेस नाइन्टीज़ के बारे में बताइए।
या versus today.
Versus today.
Okay. Seventy, eighty, eighties में जनरली ये शुरू हुआ। मुझे याद है तब हम नाइन्टीज़ की, नाइन्टीज़ में तो हमें होश थी ना, एटीज़ में कुछ होश नहीं है। जब बहुत छोटे थे, अलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते हैं थे, तो कोई इतना ज़्यादा दुनिया की लेनी देनी थी, क्योंकि पुंछ ऐसा था कि पुंछ में बॉर्डर में क्या आके ना रुकते नहीं है ये लोग, वहाँ पे क्रॉस हुआ और आगे चले गए। तो जनरली ये होता था कि वहाँ, वहाँ से जो ही क्रॉसिंग की और आगे जाके फील्ड में चले जाते थे। उस टाइम पे एक्चुअली मिलिटेंसी जब शुरू हुई, उस टाइम पे क्या था कि लोग, लोगों का ये नज़रिया था, सब लोग इनके साथ होते थे। मतलब सब लोगों का ये था कि भाई यहाँ पे मुश्किल हो गई। जैसे हमारे एक प्रोफेसर थे, उन, उन, उनसे हम सुना करते थे, पूछते थे, he was from actual Kashmir, Pulwama से थे, तो हम पूछते थे क्यों मतलब ऐसा आप मिलिटेंसी क्यों फैल रही है, क्यों लोग मतलब उस तरफ दहशतगर्दी की तरफ जा रहे हैं। तो उस टाइम पे उनका ये था माइंड कि हम अगर जो Kashmir में जो कल्चर है वो ख़राब हो रहा है, लड़कियां ख़राब हो रही हैं, फॉरेन कल्चर्स, अगर आपको याद होगा सेवेंटीज़ एटीज़ में बहुत ज़्यादा फॉरेन फॉरेनर्स आते थे Kashmir में, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
Kashmir में,
तो इतना फॉरेन कल्चर हो गया था कि मतलब जो सिटी की, Kashmir सिटी में जैसे कि लड़कियां वहाँ पे अगर सख्ती होती थी तो हिजाब सर पे रखती थी, तो बट स्कर्ट तक पहनती थी लड़कियां, उस टाइम की बात कर रही हूँ मैं। वो लोगों को कुछ को गवारा नहीं हुआ और बहुत सारे रीज़न हैं, पॉलिटिकल रीज़न हैं। लोगों को जनरल एक लोगों को वो था, वो जो पहले से इशू चला आ रहा है, भाई हमको अलग स्टेट चाहिए, अलग चाहिए, तो वो एक माइंड सेट बनाया गया। वो कुछ रीज़न थे, कुछ पॉलिटिकली मोटिवेटेड थिंग्स थी जिनको फिर लोगों को लगता था। एक रीज़न मेन जो मैंने, मैं जो मतलब वो जो कहते हैं ना फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन आपको देना चाहूँगी कि वो था कि भाई हमारी बच्चियाँ जब बड़ी होंगी तो वो ऐसे माहौल में नहीं रह पाएंगी। वो उनका एक प्रोफेसर के माइंड सेट की बात कर रही हूँ मैं, मतलब मॉडर्नाइज माहौल, हाँ, जहाँ फॉरेनर्स हैं, जहाँ कल्चर मतलब ख़राब हो रहा है, कल्चर Kashmir का, Kashmir culture, Jammu Kashmir culture very rich culture, हर तरह से उनके आप क्राफ्ट ले लो, उनका रहन सहन ले लो, बहुत अच्छा।
मतलब मॉडर्नाइज्ड माहौल, जहाँ फॉरेनर्स है। ओके, हाँ जी,
आज भी अगर आप जाओगे तो आ, मतलब आपको लगेगा कि यार इतना अच्छा कल्चर, इतना अच्छी मतलब मेहमान नवाजी, वो वहीं पे है। आपको मतलब दस खा वो पकवान तो खिला के ही छोड़ेंगे, चाहे आप खाना भी नहीं चाहोगे।
<laughs> जी।
तो उस टाइप की वहाँ ये शुरू हुआ। बीच में रीज़न आपको पता है जब क्या होता है, जब बेरोज़गारी भी हुई, कुछ लोग बेरोज़गार थे, फिर रेडिकलाइज हुए। सबसे बड़ा प्रॉब्लम रेडिकलाइज करना इजी है ना, बच्चे को टीनेज को पकड़ो और आप उसको रेडिकलाइज कर दो।
पाकिस्तान का भी एक बहुत बड़ा रोल था।
हाँ, वो तो बड़ा नेचुरल, मतलब उसका तो देखो उसका रोल इसलिए रहा कि उसको इजी था इस्लाम के नाम पे आपको बताओ कि यहाँ पे जुल्म हो रहा है। ये मेरे अपने टाइम की बात मैं आपको बताती हूँ। एक एक हमारे टाइम पे एक मिलिटेंट ऐसा पकड़ा गया था, पकड़ा नहीं गया था, उसने सरेंडर करा था। उसने जब वो पाकिस्तान से आया तो एम टेक था, एम टेक था, तो यहाँ पे जब जो ही उसने रजौरी में लैंड किया तो उसने उसको बताया, उसको ये बताया गया था कि वहाँ पे इतनी सख्ती है, नमाज़ पढ़ने का पढ़ने नहीं दिया जाता, मतलब औरतों की बहुत ज़्यादा मतलब बेहुरमती होती है, औरतों को मोलेस्ट किया जाता है, मुस्लिम्स औरतों को। तो जब वो लैंड किया आया रजौरी, तो उसने आते ही देखा, आते ही पहले अजान सुनी, तो अजान सुनी तो ही वाज सरप्राइज, पढ़ा लिखा बंदा था। तो उसने जब वो अजान सुनने के बाद उसके बाद उसने देखा कोई कुछ ऐसा है नहीं है कि सब नमाज़ पढ़ रहे हैं, आ, आ रहे हैं जा रहे हैं। तो उसने पूरे अपने वेपन उठाए और जाके आर्मी में जाके सीधे ही चला गया कि मुझे सरेंडर करना है, मुझे नहीं ये करना है। तो वो पढ़ा लिखा था। अब मैं आपको इसी का एक अपोजिट बताती हूँ। एक बार हमने एक ऐसे लड़के को, यंग था, बच्चा था, उसको पकड़ा तो हम इंटरोगेशन कर रहे थे, तो इंटरोगेशन करते करते मैंने उसको पूछा तुम क्यों मतलब इस तरफ आए हो, क्यों भाई तुम्हें क्यों मतलब मरने, ये तो रास्ता मरने का है। तो उसने मुझे हम मुझे एक बड़ी अजीब सी बात बताई, बिल्कुल उसको कुछ पता नहीं। मैंने कहा किस लिए? कहता इस्लाम के लिए। मैंने कहा इस्लाम का कलमा आता तुझे, मतलब जो हमारा फर्स्ट मतलब कलमा पढ़ना आएगा तो तभी मुसलमान होगा। तो उसको कलमा तक नहीं आता था, उसको वो वो बोल नहीं पाया। तो तब मैंने उसको थोड़ा मतलब जब थोड़ा धपकाया तो उसने तब बोला, कहता नहीं मसला रीज़न ये नहीं है, मुझे कुछ नहीं पता इस्लाम क्या है, मुझे तो अनपढ़ था बिल्कुल टोटली मतलब अनएजुकेटेड पर्सन, यंग लड़का। कहता मेरे गांव में उसने किसी का नाम लिया, वो मिलिटेंट बना, उसकी मतलब वो अपनी लैंग्वेज में बोलता, वो गांव का पहाड़ी लड़का था, कहता डैल, मतलब उसकी बड़ी वो जो स्वैग जिसको बोलते हैं आजकल की लैंग्वेज में बच्चे, वो स्वैग है, गन है, पावर है, जिस घर में भी जाता है जहाँ भी उसकी बड़ी इज्जत होती है, तो इसलिए मैंने भी गन उठा ली, तो क्योंकि वो मेरा वो था, दुश्मन था, तो उसने उठाई तो मैंने भी उठा ली।
<laughs> वाह।
मैंने कहा तू तो चलो आ गया, पकड़ा गया, बच गया, नहीं तो वो तो बचेगा भी नहीं। तो इसी तरह क्या होता था कि जब मैं मैंने एंट्री की इस फील्ड में, तो मैं मेरे पास जितने भी वो जो फाइटर थे, जो लड़ते थे, जो इन्फॉर्मर थे, वो सब इनके साथ थे। वो एक मुझे तब बड़ा अच्छा लगता था क्योंकि उस टाइम पे, हमारे टाइम पे there was no mobile, there was no other network, सिर्फ हम हैंड सेट होते थे। तो हैंड सेट पे कितना आप, आपको वो सब सुनते हैं क्योंकि उनके फ्रिक्वेंसी पे चलता है, तो उस पे हम इंफॉर्मेशन तो नहीं दे सकते। उस टाइम पे अगर आपको फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन देनी है तो उन्हीं के बंदों को निकालना पड़ेगा,
स्पाई की तरह।
स्पाई, उन्हीं के बंदे जो उनके साथ चलते थे। कैसे पता चलता था कि जैसे पता चला कि एक लड़का जिसके फादर की इनकम महीने की दो हज़ार भी नहीं है और वो बच्चा पाँच हज़ार का शूज़ पहन के घूम रहा है, और आगे पीछे लोग उन्हें बोला कि ये उनके साथ चलता है, उनको उनका उनके साथ जा रहा है और ये जाने की ट्रेनिंग करने की तैयारी में है, बाहर जाने की तैयारी में। हमने वैसे वैसे लड़कों को मैंने टारगेट किया, पकड़ा और बिठाया और समझाया। पहले पूछा, नहीं मानते, एकदम से कौन मानता है। तो फिर जब उनको जब क्वेश्चन किए गए तो तब जब वो माने तो कहते नहीं हमको, हमारे पास आ, आ, कोई चारा नहीं है, तो हमको गन चाहिए, हमको मतलब वही मतलब फैसिनेट हुए हैं गन की तरफ, ये माहौल ऐसा हो गया था। तो तब मैंने ये ये कह के अपनी तरफ लाया कि गन चाहिए, मैं दूंगी गन, लड़ना है तो देश की तरफ लड़ो। फिर मुझे सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट मेरा जो आ, हमेशा मैं हर जगह बोलती हूँ मैं, और ये रियलिटी है जो हमारे इस्लाम में कहते भी हैं, कुरान शरीफ में लिखा है कि वतन की मोहब्बत आधे ईमान की निशानी है। क्योंकि मैं अपनी मदर से क्वेश्चन करती थी, हमको भी समझ, हम भी कंफ्यूज थे कि भाई अगर ये जहाद जहाद करके बोल के आगे जाते हैं तो जहाद के लिए लड़ रहे हैं, तो क्या हम अगर इनके लिए, इनके अपोजिट में, इनके ख़िलाफ़ लड़ेंगे तो हमें कोई आ, क्या हमारा आ, कहते हैं ना डर खौफ जो कब्र की तरफ, वो ख़राब तो नहीं होगा। तो मैं अपनी मदर से मैंने जब पहले क्वेश्चन किया था क्या क्या मतलब ये जो आ, ये लड़ रहे हैं, अगर हम इनके अपोजिट जाके इनके ख़िलाफ़ लड़ेंगे तो क्या गुनाह है या सवाब है। मुझे ये बड़ा कन्फ्लिक्ट इनिशियली मैं बता रही हूँ आपको। तो मेरी मदर ने एक ही क्वेश्चन में सारे, एक ही आंसर में सारा जवाब मुझे दे दिया था। उन्होंने कहा देखो बेटा, ये जो जहाद है, ये जहाद इस टाइप का नहीं है। जहाद होता है नफ्स का जवाह, जहा जहाद जैसे अपने आप से अंदर, अपने अंदर की बुराइयों से लड़ने का। हाँ, समाज में अगर बुराइयां हैं उसके खिलाफ अगर आप बोल रहे हो वो जहाद है। आप अगर कहीं गलत हो रहा है, दुनिया के साथ गलत हो रहा है, वहाँ लड़ो आप, वो जहाद है। लेकिन देश के फेवर में अगर आप खड़े होते हो, कहते हैं वतन की मोहब्बत आधे ईमान की निशानी है, तो आधी जंग तो आपने जीत ली। तो फिर वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा एक रास्ता था कि मुझे लगा कि नहीं, मेरा मुल्क, मेरा देश यही हिंदुस्तान है, जिसको हम बचपन में आँख खोली तो मेरा मुल्क है, तो इसके लिए अगर मैं लड़ूंगी तो मेरा आधा ईमान तो वैसे ही हो गया, बाकी हम कर लेंगे थोड़ा बहुत घूम फिर के <laughs> पूरा।
ये वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली हमारी प्लेलिस्ट देख लीजिए, ऐसे ही वीडियोस आपको वहां भी मिलेंगे और डेफिनेटली TRS CLIPS HINDI को सब्सक्राइब कीजिए।